स्वागत है आप सबका दिन के तीसरे और अंतिम टी ट्वेंटी ब्लास्ट के वीडियो के अंदर। मुकाबला है ससेक्स शार्क्स बनाम ग्लोचेस्टरशायर के बीच में, जो खेला जाएगा काउंटी ग्राउंड हॉफ के ऊपर। मैच टाइमिंग है रात के साढ़े ग्यारह बजे। तो ससेक्स शार्क्स पहली बार इस टूर्नामेंट के अंदर आपको अपना पहला मैच खेलते हुए दिखेगी। वहीं जो ग्लोचेस्टरशायर है, ये कल अपना मैच खेली और वहां पर एक तरफा एसेक्स को मात दे के आती है। तो let's see इस मैच के अंदर क्या होता है। ससेक्स शार्क्स के टीम के अंदर बहुत सारे चेंजेस हुए हैं इस साल। आपको इस टीम में रवि बोपारा नहीं दिख रहे, नहीं दिखेंगे आपको कोई और सुपरस्टार प्लेयर, बट इस टीम के अंदर आपको डैनियल लुक्स दिखेगा। ऑस्ट्रेलिया का ओवरसीज प्लेयर है, one of the most consistent batter रहा है। तो बहुत सी चीज़ें यहाँ पे डिस्कस करने लायक है, पूरा वीडियो देखना आपको मजा आएगा। हम यहाँ पे बेसिक्स को कवर करेंगे, सबसे पहले पिच रिपोर्ट देखेंगे, उसके बाद हर एक प्लेयर के जो स्टैट्स वाला सेगमेंट कवर करेंगे और लास्ट टाइम मैचअप्स देखेंगे। तो टेलीग्राम चैनल आप ज्वाइन कर सकते हैं। फायदा क्या है, लाइनअप्स के बाद कोई भी अपडेट आती है मैं टेलीग्राम पे दे देता हूँ। अगर आपके पास टेलीग्राम नहीं है तो आप ज्वाइन कर सकते हैं इंस्टाग्राम का ब्रॉडकास्ट चैनल, क्योंकि इंस्टाग्राम तो I think पूरी जनता यूज़ करती है, तो आप वहाँ पे फॉलो कर सकते हैं। वहाँ पे बहुत सी अपडेट्स आती रहती है पिच रिगार्डिंग, जो मैं टेलीग्राम पे दूंगा इंस्टाग्राम पे आपको दे दूंगा, तो मेक श्योर आप ज्वाइन कर ले, लिंक मैंने आपको नीचे दिया हुआ है। चलते हैं पिच रिपोर्ट की तरफ। तो काउंटी ग्राउंड ऑफ के ऊपर मैच है। इस वेन्यू के ऊपर लास्ट टाइम एक जुलाई को मैच हुआ था, ससेक्स वर्सेस ग्लोचेस्टरशायर का मैच था। ये दोनों टीम्स ने ही लास्ट टाइम यहाँ पे मैच खेला और फिर से इस सीजन का पहला मैच दोनों टीम्स खेलती हुई आपको दिखेंगी। हुआ क्या था उस गेम में, 160 बना था, ये बनाया था ये वाली टीम ने, ससेक्स ने। ग्लोचेस्टरशायर चेस करने आती है, 17 ओवर के अंदर चेस कर जाती है। बहुत अच्छी पारी रही थी वहाँ पर। इससे पहले 169 बना 7 विकेट के नुकसान पे। चेसिंग टीम इसको 18.4 ओवर्स के अंदर चेस कर जाती है। 183 बना, टारगेट यहाँ पर चेस नहीं हुआ। 258 भी बना था भाई साहब एक बार यहाँ पर, टीम 134 पे सिमट गई, 219 बना। तो ये जो वेन्यू है ना, छोटा सा ग्राउंड है ये, आप खुद देखें। मैं अगर आपको यहाँ का स्टेडियम का डायमेंशंस बताऊँ, 57 61 सामने की तरफ 62 मीटर, इतना छोटा सा ग्राउंड है। ये तो लड़कियों की भी डायमेंशंस नहीं होते अगर आप उठा के देखते हैं स्टेडियम डायमेंशंस तो। ये पिच यहाँ पर ऐसी दिखती है, अगर आप देखना चाहो पिच की फोटो में जूम कर देता हूँ आपके लिए मैं। ये आपको हेल्प करती है, क्लैरिटी देती है कि लास्ट सीजन किस तरह से यहाँ की पिचेस थे, के ग्राउंड्समैन किस तरह के विकेट्स बनाते हैं, ये आप देख सकते हैं। अलग अलग थोड़े से सरफेस होते हैं, बट आपको इतनी ग्रास नहीं दिखती जितनी हम अलग अलग वेन्यूज़ पे देखते हैं। हल्की सी ग्रास तो आपको इंग्लैंड के कोई भी वेन्यू के ऊपर देखने को मिल जाएगी। तो ससेक्स का होम ग्राउंड है, शार्क्स जो उनका टैगलाइन है, तो इन्होंने यहाँ पे 108 में से इक्यावन मैचेस जीते हैं। ग्लोचेस्टरशायर का घर नहीं है, बट आंकड़े इनके घर जैसे हैं, 10 में से 7 मैचेस जीते हैं। बैटिंग फर्स्ट 7 मैचेस जीते गए हैं, पिछले में 11 मुकाबलों की बात करता हूँ, 4 मैचेस चेस करते हुए प्रति ओवर 10 के आसपास रन बनते हैं। फॉर्मूला क्या होता है, आप पहले बैटिंग करो, 200 के ऊपर स्कोर बना दो, वो चीज़ बहुत मुश्किल से हो पाता है। बट छोटा ग्राउंड है, कोई गारंटी नहीं है, चेस हो भी सकता है, बट मैं आपको एक बात बता रहा हूँ, ऐसा हुआ आमतौर पर। लास्ट मैच के अंदर पेसर्स ने नौ विकेट निकाला, स्पिनर्स ने पाँच विकेट निकाला। अभी तक जो यहाँ पर ग्यारह मैचेस हुए तो उसमें पेसर्स ने एक सौ दो विकेट निकाला है, पेसर्स ने इक्यावन विकेट निकाला है। बात करते हैं इनिंग्स वाइज, तो पहली पारी के अंदर पेसर्स ने चौवन, दूसरी पारी के अंदर अड़तालीस विकेट निकाला है। राइट आर्म पेसर पैंसठ, लेफ्ट आर्म पेसर का सैंतीस विकेट है। स्पिनर्स के उन देखो आप कैसे विकेट्स हैं, पहली पारी में उन्नीस, पर दूसरी पारी के अंदर जो स्पिनर्स है ना बेहतरीन गेंदबाजी करते हैं, एक बड़ा स्कोर लग जाता है जब पहली पारी के अंदर स्पिनर्स आते हैं सेकंड इनिंग्स में, और बत्तीस विकेट निकाल चुके हैं। ऑफ स्पिनर्स का सत्रह, लेग स्पिनर्स का बीस। लास्ट ईयर यहाँ पे शादाब खान ने खेला था ससेक्स की टीम से, लेफ्ट आर्म ऑर्थोडॉक्स स्पिनर्स का चौदह विकेट है। पिच की फोटो मैंने आपको दिखाई दी। ये स्टेडियम का व्यू आप देखना चाहो तो ऐसा दिखता है ये स्टेडियम, देखो आप, छोटा सा ग्राउंड है। तो कैसे लगी आपको pitch report? Weather forecast is clear and out. अगर आपको देखना हो, मैं वीडियो से पहले हमेशा वेदर फोकास्ट देखता हूँ, तो ये आपको मैंने दिखा दिया। Sussex Sharks, Daniel Lukes, Nathan McAndrew overseas player है। टॉम क्लार्क ने शोल्डर इंजरी पिकअप कर ली थी, मतलब शोल्डर इंजरी हो गई थी वार्म अप गेम के अंदर। जेडन सील्स यहाँ पर रेस्टेड है। ग्लॉचेस्टरशायर की तरफ से आपको पता है कैम बैनक्रॉफ्ट भी वेस्टर ओवरसीज प्लेयर है। दोनों टीम्स ने आपस में तेईस मैचेस खेले हैं, बारह जीती है यहाँ पर ससेक्स शार्क्स, दस जीती है Gloucestershire. But shockingly at this venue, at the home ground of Sussex Sharks, seven three का रेशियो ग्लॉचेस्टरशायर के फेवर के अंदर। हैरिसन वार्ड ओपन करेगा। इस टीम में आपको लेफ्टी बैटर्स दिख जाते हैं, जैसे कि हैरिसन वार्ड है, डैन ह्यूग्स है, ऑली कार्टर आपको राइटी बल्लेबाज दिखता है, जेम्स कॉल्स, ये वैसे बैटिंग ऑर्डर्स का कंफर्म नहीं है। लास्ट सीजन इसने कई गेम्स में टू डाउन बैटिंग करी थी, फिर ये नीचे चला गया, तो इस प्लेयर की मैं गारंटी अभी नहीं ले रहा बैटिंग ऑर्डर की। जॉन सिम्पसन लेफ्टी बल्लेबाज, Fian Hudson Prentice, Nathan McAndrew, Danny Lamb, Oliver Robinson, Archie Lenham leg spinner है। टिमा मिल्स आपको दिख जाएगा इस टीम की कप्तानी करते हुए, लेफ्ट आर्म फास्ट बॉलर है। इस टीम में टॉम अल्सोप एक बहुत अच्छा क्रिकेटर है जो आपको टॉप फोर के अंदर बैटिंग करता हुआ दिख सकता है। इस टीम में फिर तीन तीन लेफ्टीज हो जाएंगे, बस दिक्कत हुआ सबसे बड़ी। Gloucestershire, Cam Bancroft, Miles Sandman open करेगा, James Bracey one down, Beau Webster two down है जो पिछले गेम में फास्ट बॉलिंग डाल रहा था ना कि off spin. Ben Charlesworth, Jack Taylor, Oliver Price off spinner है। अगर लेफ्टी बैटर्स आपको ज़्यादा दिखते हैं इस टीम के अंदर तो आप समझ जाना कि ओलिवर प्राइस के ओवर ज़्यादा होंगे as compare to George van Buren, है ना, ग्रेमी वन बुरेन। डेविड पेन, क्या स्पेल था भाई साहब इसका कल के दिन अगेंस्ट एसेक्स, क्या स्विंगर आ रहा था बॉल। मैट टेलर, इसका भी कमाल का स्पेल रहा। मार्चन डलंगा, मार्शन डिलंगा आपको दिख जाएंगे इस गेम में। अब मैं आपको सबसे पहले प्रैक्टिस मैच की तरफ लेके चलता हूँ। उनका एक प्रॉपर प्रैक्टिस मैच हुआ था, जो ये टीम थी ना ससेक्स शार्क्स, इसने प्रॉपर एक प्रैक्टिस मैच खेला था। तो आप ये देखो, ससेक्स शार्क्स आजा भाई, बेइज्जती मत कराया करो मेरी आप लोग। आता ही नहीं है जब मैं डेटा ढूंढने जाता हूँ भाई, गायब ही हो जाती है हर बार। तो आप देखो टॉम क्लार्क फोर्टी नाइन किया ट्वेंटी सिक्स बॉल्स में, इसने डैन ह्यूज़ के साथ ओपन किया था, चौहत्तर किया था डैन ह्यूज़ ने, one of the most consistent batter around the globe आपको देखने को मिलता है ये। ओलिवर कार्टर ने सात बनाए थे, जेम्स कॉल्स ने छब्बीस बनाए, जो मैं कह रहा था टू डाउन बैटिंग करने आ सकता है क्योंकि इतने सारे लेफ्टी बैटर्स इस टीम में हो जाते हैं। हडसन पेरेंटिस बारह, सिम्पसन का दो था, लैम का नौ था, नेथन मैकेंड्रू का दो। तो प्रॉपर जो ग्यारह हो सकती है वो टीम आपको यहाँ पे खेलती हुई दिखी थी ये ससेक्स शार्क्स के प्रैक्टिस मैच में। रॉबिन्सन को दो विकेट मिला, जेम्स कॉल्स को दो विकेट मिला, नई गेंद से बॉलिंग। विकेट्स कैसे मिले ये भी आप देख सकते हो, देख रहे हैं स्टम्प्स को इसने अटैक किया था। नाथन मैकेंड्रू को एक विकेट मिला, तीन ओवर के अंदर पचास रन का स्पेल चला गया था। मिल्स ने एक विकेट निकाला और डैनी लैम को एक, कार्सन को एक विकेट मिला था और हडसन पेरेंटिस को एक। अब ओवर देखना आपको कौन सा डाला था। हडसन पेरेंटिस ने बीसवां, नाथन मैकेंड्रू ने उन्नीस, टिमा मिल्स का अठारहवां, लैम का सत्रहवां, रॉबिन्सन का सोलहवां ओवर था। तो ये भी मैंने आपको बता दिया। लास्ट ईयर कैसा प्लेयर्स ने परफॉर्मेंस दिया था ये भी आपको देखना है, तो इसकी भी बात कर लेते हैं हम। तो लास्ट ईयर रवि बोपारा इस टीम के हाईएस्ट रन स्कोरर थे, जो इस सीज़न इस टीम के लिए नहीं खेल रहे, वो चले गए हैं नॉर्थहैम्पटनशायर टीम में। शादाब खान भी नहीं है। अल्सोप ने लास्ट ईयर नौ मैचों में एक सौ चौहत्तर बनाए थे। टॉम क्लार्क अवेलेबल नहीं है, चौदह मैचों में तीन सौ रन थे। ऑली कार्टर का सात मैच में एक सौ इकतीस रन था। जेम्स कॉल्स का ग्यारह मैच में एक सौ बाईस रन, हडसन प्रेंटिस का ग्यारह मैचेस में एक सौ चार रन था। गर्टन इस साल नहीं है। नथन मैकेंड्रू ने सात मैचों में फोर्टी एट रन बनाए थे। और टिमा मिल्स को लास्ट सीजन मिले थे बारह मैचेस में अठारह विकेट्स। ब्रैड गरी इस साल इस टीम में शायद नहीं है। जैक लेमन को एक विकेट मिला था बॉलिंग करते हुए। हैरी हेनरी क्रुकुम्बू आठ मैच में सात विकेट, क्रोकॉम भी कहेंगे इसको। नेथन मैकेंड्रू को सात, हडसन प्रेंटिस को ग्यारह मैचों में तीन विकेट मिले। जेम्स कॉल्स को सिर्फ एक विकेट मिला था लास्ट सीजन, सात इनिंग्स में बॉलिंग कराई थी ग्यारह मैचेस के अंदर, चौदह ओवर का स्पेल इसका रहा था टोटल मिला के। ठीक है, ये भी मैंने आपको कवर कर दिया पूरा। अब स्टैट्स देखते हैं। हैरिसन वार्ड चार मैचों के अंदर एक सौ सोलह रन, वन फोर्टी थ्री का स्ट्राइक रेट है। बैटिंग फर्स्ट फिफ्टी फोर, इक्यावन, दो नौ चेस के ऊपर आए तो दो फिफ्टी एट टू के अंदर वेन्यू के ऊपर दस मैचेस में दो सौ बीस रन है। ठीक ठाक क्रिकेटर है, चल गया तो बहुत अच्छा चलेगा और ना फिर कुछ नहीं। पैंतालीस दस दो सत्ताईस पैंतीस, सामने नई गेंद से डेविड पेन होगा। किस तरह से ये खेलता है हैरिसन वार्ड उसको देखने लायक होगा, क्योंकि लास्ट गेम में डेविड पेन अनप्लेबल था, जिस तरह से उसका नई बॉल का स्पेल था, डीन एल्गर को आउट किया था और माइकल पेपर को जो बोल्ड किया था ना भाई साहब, चुम्मा बॉल थी एक नंबर। देखना आप जाके हाईलाइट्स, क्या बॉल डाली थी वहाँ पे माइकल पेपर को। डैन ह्यूक्स हेड टू नहीं खेला, वेन्यू नहीं खेला, one of the evergreen consistent cricketer जो मैंने अपनी लाइफ में देखा हो उसी लिस्ट में आता है। विराट कोहली, डैन ह्यूक्स, ये मेरे कुछ ऐसे लिस्ट है जिसके अंदर मैं कुछ प्लेयर्स को ऐड करके रखता हूँ।
उसमें ह्यूक्स को भी जगह मिलती है, आप सोच के देख सकते हैं। ऑली कार्टर का तीन मैच में सोलह रन, बैटिंग फर्स्ट चार, चेस के ऊपर दस दो, के बाद इस गेम में डक पे आउट हो जाए, ज़्यादा तारीफ कर दी भाई की। छः मैचेस में एक सौ सोलह, चौंसठ उन्नीस चार, चेस के ऊपर दो और सत्ताईस है। जेम्स कॉल्स एक मैच में एक विकेट है, सेवन पॉइंट फाइव की इकोनॉमी। वेन्यू के ऊपर पाँच मैच में इक्यावन रन, जीरो विकेट है, चार एक नाबाद, चेस पे पैंतीस सात चार। John Simpson head to venue नहीं खेला, पहले मिडिल सेक्स के लिए खेला करता था इयन मॉर्गन के साथ, अब इस टीम में आ गया है। लॉर्ड्स के ऊपर बहुत खेला ये एक ऐतिहासिक वेन्यू पे। फियान एडसन प्रेंटिस तीन मैचेस के अंदर अट्ठाईस रन तीन विकेट है, वेन्यू के ऊपर छः मैच में एक विकेट उनसठ रन है। तो रोल इसका कंफर्म नहीं है, कितने वो डालेगा कोई गारंटी नहीं है, बैटिंग तो खैर इसकी आ जाएगी। नाथन मैकेंड्रू तीन से चार ओवर, ओवरऑल है इस वेन्यू के ऊपर चार मैच में तीन विकेट है, हेड टू हेड नहीं खेला। Danny Lamb ex cricketer of Gloucestershire, venue के ऊपर एक मैच में जीरो विकेट है, बॉल सेकंड करते हुए चार की इकोनॉमी थी, दो ओवर के अंदर मात्र आठ रन दिया था उसने वहाँ। ऑली रॉबिन्सन छः मैच में पाँच विकेट, बहुत इंपॉर्टेंट पिक होगा। वेन्यू पर इक्कीस मैच में उन्नीस wicket, important in the sense जो उसने प्रैक्टिस मैच में बॉलिंग कराई थी, दो विकेट निकाला था, बहुत ही क्लास बॉल डाल के निकाले थे उसने विकेट्स। आर्ची लैनम चार मैचों में एक विकेट है, वेन्यू के ऊपर आठ मैच में चार विकेट्स हैं, बहुत यंग प्लेयर है ये, दो हज़ार दो या तीन में बॉर्न हुआ है, बहुत तगड़ा क्रिकेटर, बट वैल्यू आपको शायद इतनी ना मिले फैंटेसी में। टिमा मिल्स का दस मैच में नौ विकेट लेके चलिए, वेन्यू के ऊपर फोर्टी थ्री में सिक्सटी फोर विकेट्स हैं। टॉम अल्सोप दो मैचेस में एट्टी टू, वेन्यू के ऊपर तेरह मैच में तीन सौ चौंसठ रन है। हाई चांसेस है खेलने के, खेलता तो फिर टीम के अंदर तीन चार लेफ्टी आपको टॉप ऑर्डर में दिख जाएंगे, तो ओलिवर प्राइस जो ग्लॉसेस्टरशायर का ऑफ स्पिनर उसका रोल बढ़ेगा। Jack Carson righty batter off spinner. Henry Crocombe तीन में एक, वेन्यू के ऊपर छः में आठ विकेट्स हैं। नई गेंद Ollie Robinson, James Coles, Nathan McAndrew, Tymal Mills लेंगे। डेथ के अंदर आपको दिख जाएंगे यहाँ पर Tymal Mills, Nathan McAndrew, Ollie Robinson एक और डालता हुआ दिख सकता है। माइल्स हैमंड का दस मैच में वन फोर्टी वन रन, कल के दिन चार रन पे आउट हो गया था डैनियल सैम्स की बॉल पे। वेन्यू के ऊपर पाँच मैच में सतहत्तर रन है, दो जीरो, चेस के ऊपर पैंतीस, छब्बीस और चौदह। प्योर हिट या मिस टाइप प्लेयर, चल गया तो चल गया, राम भरोसे और ना कुछ नहीं। मैनक्रॉफ्ट कंसिस्टेंट प्लेयर है, लास्ट गेम में कल के दिन उसने बत्तीस बनाया था एसेक्स के खिलाफ, फिर आउट हो गया, बोल्ड हो गया था। दो मैचेस में सैंतीस, बैटिंग एक बार आई, वेन्यू पे सैंतीस किया हुआ है। जेम्स ब्रेसी लास्ट गेम में बहुत अच्छा खेला, फोर्टी नाइन किया उसने, अच्छे अच्छे शॉट्स मारे थे, कई शॉट्स ईजाद किए थे जहाँ पे डैनियल सैम्स अच्छा स्पेल डाल रहे थे, स्टम्प्स पे डाल रहे थे। स्कूप करते हैं रिवर से। छः मैचेस में एक सौ उनचालीस रन है, कुछ टीम्स में ट्राई जरूर करना। वन डाउन बैटिंग कर रहा है, इंग्लैंड के तीन, तीन बार इंग्लैंड का कैंप कर चुका है ये जी। उनचालीस रन है वेन्यू के ऊपर, छः कैच पकड़ चुका है, स्टंपिंग कर चुका है।
B Webster head to head नहीं खेला, वेन्यू नहीं खेला, फॉर्म उन्नीस रन फोर्टी एट रन, अच्छा पिक रहेगा आपके लिए खेलता है तो। जैक टेलर सत्रह मैच में ढाई सौ रन, नीचे बैटिंग ऑर्डर मतलब नहीं कोई ज़्यादा खास लेके। बेन चार्ल्स वर्दी दो मैचेस में चौंतीस run, batting first zero, chase के ऊपर चौंतीस, फॉर्म इसका बाईस नाबाद रहा है लास्ट गेम में। वैसे बैटिंग ऑर्डर इसका हर साल ऊपर होता था, वन डाउन टू डाउन आता था, बट इस सीजन में इसका बैटिंग ऑर्डर नीचे मेंशन कर दिया, जो पिछला मैच था उस हिसाब से बता रहा हूँ मैं। ग्रेमी वन बुरेन, इसको मैंने टीम में इसलिए लिया था भाई को, टू डाउन लिस्टेड था बैटिंग ऑर्डर के अंदर और तीन से चार ओवर डालना ही था। इसने कैच भी ड्रॉप किया था खुद की बॉलिंग के अंदर, कॉट एंड बॉल, तो अच्छा पिक था यार, लेकिन वो साबित नहीं हुआ, कारगर साबित नहीं हुआ। पाँच में पाँच विकेट्स, वेन्यू के ऊपर दो में तीन विकेट्स हैं, यहाँ पे भी बहुत अच्छा खेला है, सैंतीस रन, बाईस रन और तीन विकेट भी निकाल रखा है इसने, एक में दो, एक में एक, और रन्स भी करे थे। ड्रीम टीम का पार्ट रहा था जब इसने दो मैचेस इस वेन्यू के ऊपर खेले थे। Oliver Price उन्नीस रन, बैटिंग फर्स्ट, बॉलिंग नहीं कराई थी लास्ट टाइम हेड टू के अंदर। मार्शन डिलंगा पाँच में पाँच विकेट्स हैं, वेन्यू के ऊपर zero wicket, ball second, hard length hit करता है ये, पेस इसके पास बहुत अच्छी है, बॉलिंग फर्स्ट में मैं जरूर बैक करूंगा इसको। David Wayne top class bowler, सोलह में अट्ठाईस विकेट्स, वेन्यू के ऊपर सात में चौदह विकेट्स, कैप्टन कर सकते हो बॉलिंग फर्स्ट के अंदर इस प्लेयर को। मैट टेलर का छः मैच में चार विकेट, इसने भी बहुत अच्छे वेरिएशंस करे थे लास्ट गेम में, जिस तरह से विकेट्स निकाले देख के लग रहा था विकेट निकालने के लिए डाल रहा है ये, बैक करिएगा इसको कुछ टीम्स के अंदर। अजित सिंह दले, पिछले गेम में डेविड वेन का पहला, तीसरा, सोलहवां, बीसवां था। मैट टेलर का दूसरा, चौथा, पंद्रहवां, उन्नीसवां, वेबस्टर का पांचवा, आठवां, बारहवां, सत्रहवां, मार्शन डिलंगा छठवां, दसवां, चौदहवां, अठारहवां, ग्रेम ब्रेड का सातवां, नौवां, तेरहवां, ओलिवर प्राइस का ग्यारहवां ओवर था। Harrison Ward against Tom Smith, ये पता नहीं टॉम स्मिथ लास्ट गेम क्यों नहीं खेला। ग्यारह बॉल तेरह रन, दो इनिंग्स में दो बार आउट कर रखा है इस भाई को। डैन ह्यूक्स वर्सेस वेबस्टर, दोनों आमना सामना करते हैं बीबीएल के अंदर। चार बॉल दो रन, क्षमा चाहता हूँ, चार इनिंग्स के अंदर दो बार आउट किया, सत्ताईस बॉल में उनतीस रन इसने बनाए इसके खिलाफ। Ollie Carter versus Ajit Singh, John Simpson versus David Payne, छः इनिंग्स में चार बार चलता गया भाई को, छब्बीस बॉलों में बाईस रन है। Fian Hudson Prentice versus Graeme van Buuren. Cam Bancroft की बात करते हैं, कोई खास मैचअप नहीं है। माइल्स हेमंड का अगेंस्ट ऑली रॉबिन्सन, तीन बॉल तीन इनिंग्स में दो बार आउट किया, पांच बॉल में छह रन देके, जिस तरह से खेल रहा है ये माइल्स हेमंड ऐसा ही खेलता है, उसको इजीली ऑली रॉबिन्सन आउट कर सकता है। खेलने का अंदाज ही ऐसा है ना। James Bracey versus Tymal Mills, Jack Taylor versus Tymal Mills, अट्ठाईस गेंद अड़तीस रन, सात इनिंग्स में दो बार आउट किया हुआ है।
टॉम स्मिथ के स्टैट्स भी देख लो यार, ये भी खेल सकता है। तेईस मैच में बाईस विकेट्स है, वेन्यू के ऊपर ग्यारह में ग्यारह, क्योंकि ये प्लेयर बहुत इंपॉर्टेंट एसेट था लास्ट सीजन, तो इसलिए इसके स्टैट्स बताने जरूरी है। Common captain Beau Webster, Dan Hughes आपको दिखेंगे हर जगह स्मॉल लीग के अंदर। अलग जाना तो नेथन मैकेंड्रू आपके लिए अच्छा पिक हो सकता है। डेविड पेन बॉलिंग फर्स्ट में इतने अच्छे हेड टू नंबर, वेन्यू पे सात मैच में चौदह। टिमा मिल्स बैंक्रॉफ्ट का आप रोटेट कर सकते हैं। चले फैंटेसी टीम्स की तरफ, तो सबसे पहले हम कीपिंग सेक्शन उठाते हैं, जिसमें बैंक्रॉफ्ट एक इंपॉर्टेंट एसेट है। जेम्स ब्रेसी लास्ट गेम में बहुत अच्छा पिक रहा, कीपिंग से इसने अच्छे खासे पॉइंट दिए थे लास्ट गेम के अंदर। बेन वेल्स नहीं, जेम्स ब्रेसी कितने पॉइंट दिए थे, दो कैच पकड़े थे भाई ने वहाँ, तो इसको टीम में फिलहाल ले लेते हैं, बस थोड़ा सा रिस्क है। रिस्क क्यों मैं बताता हूँ आपको थोड़ी देर में। Ben Charles Worthy, Miles Hammond, Hughes भाई ड्रॉप मत करो इस प्लेयर को। और Harrison Ward out of the box pick, बहुत ही टैलेंटेड लड़का ये, लेफ्टी बल्लेबाज है। यहाँ आते हैं तो यहाँ से बी वेबस्टर ले लीजिए आप। मैट टेलर एक अच्छा पिक है, बॉलिंग में आते हैं, यहाँ आपको भरपूर ऑप्शंस मिलेंगे। Tymal Mills, Marchant de Lange, Ollie Robinson, David Payne, Nathan McAndrew. अब एक प्लेयर आपके पास ऑप्शन है कि आप ले सकते हैं इस गेम के अंदर ग्रेम वन बुरेन को, या फिर आप बेटर सेक्शन से उठा लीजिए। किसको ले लिया मैंने, जेम्स कॉल्स, ये भी आपके लिए एक अच्छा पिक रह सकता है। अब दिक्कत इसकी क्या है, कहाँ गया जेम्स कॉल्स, यही तो दिखा था ये ससेक्स वाला। टू डाउन बैटिंग कर सकता है। प्रैक्टिस गेम में इसने दो विकेट निकाला, तीन ओवर के अंदर सत्रह रन दिया था, एक मिडन ओवर उसमें शामिल था। तो ये चल गया तो बहुत अच्छे पॉइंट्स देगा और ना कुछ नहीं देगा। बैटिंग ऑर्डर थोड़ा ऊपर रहा तो मैं इसको जरूर बैक करूंगा। जेम्स कॉल्स को एक आध दो ओवर का स्पेल भी डालने आ सकता है पावर प्ले के अंदर, तो वो एक मेरा कॉल हो सकता है लास्ट मिनट का। तो ये देख लेना आप इलेवंथ प्लेयर किसको लोगे, आपके पास बहुत सारे ऑप्शन हैं, ठीक है। इलेवंथ प्लेयर आप अपना अपना दिल से ले लीजिए जो आपको गट फील कह रहा है। फिलहाल मैं जेम्स कॉल्स को ले लेता हूँ, ऐसे ही फाइनल प्लेयर मेरा वो नहीं है। कैप्टन मैं इस गेम में कर दूंगा मोस्टली। मेरे पास वेबस्टर सबसे बेहतरीन ऑप्शन, चार over bowling plus two down batting, तो इस वजह से इसको मैं करूँगा। वाइस कैप्टन से मेरे पास डेविड पेन है, इवन मैं कैप्टन भी कर सकता हूँ बॉलिंग फर्स्ट में। नेथन मैकेंड्रू आपके पास बहुत अच्छा वैल्यूबल एसेट हो सकता है, विद द बैट पॉइंट्स देके जा सकता है। विद द बॉल थोड़ा सा एक्सपेंसिव जरूर रहेगा। ह्यूक्स को कर देते हैं, बस वो नई गेंद से थ्रेट रहेगा डेविड पेन का, मेरे को सबसे बड़ा लफड़ा वही लग रहा है। तो ये टीम बन गई है, देखते रहिए Stats Guruji. शायद मैं डेविड पेन को कैप्टन या वाइस कैप्टन कर दूँ लास्ट मिनट पे। See you soon and all the best for this clash.